Hi friends, my name is Navneet and welcome to Fateh Educom. So आज की वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे Acid Bases and Salts का जो नेक्स्ट हमारा सब टॉपिक है that is Bases. ठीक है, तो Bases के साथ हम कंटिन्यू करेंगे और इस वीडियो में हम Bases डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम पीएच के बारे में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसमें कवर करने के लिए। After that we will discuss about universal indicator, इसमें भी क्वेश्चंस जो हैं वो बन जाते हैं, राइट। तो सबसे पहले बात करते हैं Bases की। कुछ थोड़ा बहुत तो हमने लास्ट लेक्चर में कर ही लिया है, तो I hope आपको इससे थोड़ा सा क्लैरिफिकेशन तो हो ही गया होगा, लेकिन इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं। सो Bases जो हैं, इसकी जो फॉरमोस्ट करेक्टरिस्टिक फीचर वो है कि Bases जो होते हैं, bases are bitter in taste, bitter in taste and soapy to touch. ठीक है, सोप के जैसे फीलिंग आती है हमें, सोपी टू टच। जैसे आपने टेलकम पाउडर देखा होगा, है ना, टेलकम पाउडर को जब आप ऐसे करो तो आपको जैसे बहुत ही सॉफ्टनेस काइंड ऑफ फील होता है, तो वैसा, अ, Bases को जो है वो हम टच करते हैं तो हमें ऐसा फील आता है। इसके बाद इस, इसका जो टेस्ट होता है, जैसे acids जो होते हैं वो सॉर होते हैं, लेकिन बे-, Bases जो होते हैं वो बिटर होते हैं। कभी आप सोडा जो, अगर आपके घर में सोडा हो, बेकिंग सोडा, उसको चख के देखिएगा। इवन अगर आप बेकिंग पाउडर जो डालते हो केक में, अगर आप बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, ठीक है, अकेला बेकिंग सोडा ही डालते हो, बेकिंग पाउडर नहीं डालते हो, तो आपको उसका टेस्ट जो है वो बहुत ही कड़वा आएगा, राइट। बेकिंग पाउडर, देखिए बेकिंग सोडा जो है ये एक सिंगल चीज़ है, बेकिंग सोडा, ठीक है, ये सिंगल कंपाउंड है। जबकि अगर हम बेकिंग पाउडर की बात करें तो इसमें दो चीज़ें आती हैं। बेकिंग पाउडर में बेकिंग सोडा भी होता है, प्लस इसमें एक टार्टरिक एसिड होता है जिसको हम एडिबल एसिड भी बोलते हैं, जो खाने लायक हो, ठीक है। तो इससे क्या होता है, ये एसिड की प्रेजेंस से इसका टेस्ट जो है वो कड़वा नहीं होता है। सो बेकिंग पाउडर जो है ये बेकिंग सोडा और टार्टरिक एसिड का बना होता है, जबकि बेकिंग सोडा एक इंडिविजुअल कंपाउंड है, राइट। तो ये भी आप याद रख लेना। इसके बाद एक और मैं आपको बात बताना चाहती हूँ कि जो Bases होते हैं, सारे के सारे Bases जो होते हैं वो वाटर में सॉल्युबल नहीं होते हैं, डिसॉल्व नहीं होते हैं। लेकिन जो वाटर में सॉल्युबल होते हैं, ठीक है, बे-, अ, bases which are water soluble, bases which are water soluble, in water soluble bases को हम अल्कलीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अल्कलीज।
ये अल्कलीज जो हैं इनकी यूसेज जो है कंपैरेटिव टू जो BASES सॉल्युबल नहीं होते हैं वाटर में उससे कहीं ज़्यादा होती है, बिकॉज ये जो BASES होते हैं जो वाटर में सॉल्युबल होते हैं, जहाँ इन शॉर्ट अगर हम इनको एल्कलीज बोल दें तो एल्कलीज जो होते हैं जब इनको पानी में, ये पानी में डिसॉल्व होते हैं तो ये ओ एच आयंस जो है वो प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। जैसे acids जो होते हैं, acids को जब हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो वो हाइड्रोजन आयंस और हाइड्रोनियम आयंस जिनको हम कह सकते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन जो BASES होते हैं वो हाइड्रोक्साइड आयंस जो हैं ये प्रोड्यूस करते हैं, रिलीज करते हैं, ठीक है, हाइड्रोक्साइड आयंस। तो जैसे हमने एसिड के केस में किया था कि जितने ज़्यादा एच आयंस होंगे, जितने ज़्यादा हाइड्रोजन आयंस होंगे उतना ही स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। तो सिमिलरली BASES के केस में जितने ज़्यादा हाइड्रोक्साइड आयंस होंगे उतना ही स्ट्रॉन्ग सॉरी बेस होगा, ठीक है। तो बेस जो है, देखिए अगर हम पीएच लेवल की बात करें, पीएच अगर सेवन है, ठीक है, पीएच सेवन है तो दैट मीन्स कि जो हाइड्रोजन आयंस हैं those are equal to number of hydroxide ions. For example pure water की अगर हम बात करें, प्योर वाटर की बात कर लो या फिर सोडियम क्लोराइड जो कॉमन साल्ट है उसकी बात कर लो, तो उसमें नंबर ऑफ हाइड्रोजन आयंस जो हैं वो हाइड्रोक्साइड आयंस के बिल्कुल बराबर होते हैं, ठीक है। तो इस केस में जो है वो पीएच सेवन होती है, यानी कि पीएच जो है वो न्यूट्रल होती है। इसमें किसी भी इंडिकेटर के ऊपर कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। जैसे लिटमस पेपर का जो न्यूट्रल कलर पर्पल है तो वो पर्पल ही रहेगा, ठीक है, ना वो ब्लू होगा ना वो रेड होगा। रेड होता है अगर वो एसिड हो, ब्लू होता है अगर वो बेस हो, तो लेकिन इसमें जो है वो पर्पल ही रहेगा क्योंकि ये न्यूट्रल है। सो, यहाँ से हमें पता चलता है, मतलब हमें हाइड्रोजन आयन से और हाइड्रोक्साइड आयन से जो है वो पता चलता है। अगर कोई सॉल्यूशन जो है उसमें हाइड्रोक्साइड आयंस जो हैं वो हाइड्रोजन आयंस से उनका नंबर ज़्यादा है तो दैट मीन्स कि वो क्या है, वो बेस है, वो स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग बेस है। और अगर हाइड्रोक्साइड आयन का नंबर जो है वो हाइड्रोजन आयन से कम है, दैट मीन्स कि सोल्यूशन जो है वो एसिडिक है, राइट right? इस केस में हाइड्रोजन आयंस का नंबर जो है वो ज़्यादा है। सो इन शॉर्ट मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे हमें एसिड में हाइड्रोजन आयन से पता चलता था कि इसकी एसिडिटी ज़्यादा है या कम है, ठीक है, ज़्यादा हाइड्रोजन आयंस है तो ज़्यादा एसिडिटी है, पीएच जो है वो कम होगी because pH is inversely proportional to हाइड्रोजन आयंस। लेकिन अगर हम बेस की बात करें तो बेस में पीएच जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हम कह सकते हैं हाइड्रोक्साइड आयंस में, मतलब जितना ज़्यादा हाइड्रोक्साइड आयंस होंगे उतनी ही ज़्यादा पीएच जो है वो होगी, उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट बेस जो है वो होगा। जैसे अगर हम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड की बात करें, ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है उसकी पीएच जो है वो टेन होती है। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें पोटाशियम हाइड्रोक्साइड की या फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड की, तो इन दोनों की पीएच जो है वो फोर्टीन है। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा लो कि अगर हम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ इनको कंपेयर करें तो यहाँ पे हाइड्रोक्साइड आयंस किसमें ज़्यादा होंगे, ऑब्वियसली इसमें ज़्यादा होंगे, तो इसकी पीएच जो है वो फोर्टीन है, ज़्यादा है, ठीक है। तो हाइड्रोक्साइड आयंस जो है वो डिटर्मिन करते हैं, मतलब यहाँ पे भी जो है वो डिग्री ऑफ आयनाइजेशन जो है वो डिसाइड करती है कि बेस जो है वो वीक है या स्ट्रॉन्ग है, राइट। चलिए आगे देखते हैं। चलिए आप कुछ इंपॉर्टेंट BASES के बारे में जान लेते हैं। इंपॉर्टेंट BASES में जैसे हमने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट क्या होता है, ठीक है, इनके नाम आपको याद रखने हैं। ये होता है बेकिंग सोडा, ठीक है, baking soda. Sodium hydroxide, sodium hydroxide क्या होता है, कॉस्टिक सोडा, ठीक है, सोडियम हाइड्रोक्साइड कॉस्टिक सोडा होता है। और ये सोडियम हाइड्रोक्साइड जो होता है ये पेपर मैन्युफैक्चरिंग में भी काम आता है, ठीक है, पेपर मैन्युफैक्चरिंग में भी काम आता है। साथ में एक सिंथेटिक फाइबर होता है, बहुत ही कॉमन सिंथेटिक फाइबर है रेयॉन, ठीक है, तो इसकी मैन्युफैक्चरिंग में भी सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है वो काम आता है। देन उसके बाद आता है sodium carbonate. Sodium carbonate, sodium carbonate क्या है, वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा, ठीक है। वॉशिंग सोडा जो होता है it softens the hard water, ठीक है, it softens the hard water. कई बार आपने देखा होगा, स्पेशली जो लड़कियां हैं, आज जब आप बर्तन धोते हो या कपड़े धोते हो समटाइम्स, ठीक है, मेरे साथ ऐसे होता है तो आ, मुझे याद आ गया यहाँ से। तो जब आप बर्तन साफ़ करते हो या आप कपड़े धोते हो तो कई बार क्या होता है, सर्फ से या बर्तन साफ़ करने वाला जो विम बार वगैरह होता है, खैर विम तो बहुत ही अच्छा होता है, क्वालिटी वाला होता है, लेकिन काफ़ी मैंने देखे हैं ऐसे आते हैं वॉशिंग जो होते हैं सोप्स जो यूटेंसिल साफ़ करने के लिए यूज़ होते हैं, तो उसमें भी बहुत ज़्यादा ना कई बार इचिंग होती है आपकी फिंगर्स के ऊपर, ऐसा लगता है जैसे ज़ख्म हो हो गए हैं यहाँ पे।
क्यूटिकल्स में। तो वो क्या होता है बेसिकली, वो बहुत ही उसमें जो बेस होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि जैसे मैं आपको बताया था कि बेस भी जो है वो स्ट्रॉन्गेस्ट जो बेस होता है, लाइक स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड जैसे वो हमारे लिए डेंजरस है, तो सिमिलरली बहुत ज़्यादा बेस भी जो है वो हमारी स्किन को जो है वो इरिटेशन वगैरह हमें होने लग जाती है। यहाँ पे हम बात करते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की, ठीक है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है इसको हम बोलते हैं स्लेक्ड लाइम, ठीक है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम बोलते हैं स्लेक्ड लाइम। देखिए जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है, कैल्शियम ऑक्साइड इसको हम बोलते हैं लाइम, जस्ट लाइम बोलते हैं, या फिर इसको हम बोलते हैं क्विक लाइम, ठीक है, लाइम और क्विक लाइम। जब कैल्शियम ऑक्साइड जो है इसके साथ वाटर का रिएक्शन होता है तो ये प्रोड्यूस करता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसको हम स्लेक्ड लाइम बोलते हैं, ठीक है। आपके घर में कई बार अब तो लोग जो है वो आ, वो करवाते नहीं है, जो कली होती थी पुराने टाइम पे, ठीक है, अब तो ज़्यादातर लोग जो है वो पट्टी वगैरह कराते हैं। तो पहले जो ये होता था आ, क्या उसे बोलते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है। तो इसमें जब पानी डालते हैं, अभी अभी भी आपने देखा होगा कई बार सड़कों पे भी वो लगा रहे होते हैं, तो वहाँ पे भी जब ये लाइम जो होता है उसके बीच में जब पानी डालते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा उसमें धुआं धुआं निकलता है, है ना। और उसको जो है वो, क्योंकि ये ये भी रिएक्शन जो है वो काफ़ी एक्सोथर्मिक है, तो अगर आप उसको जो है वो अपने ऐसे हाथों से टच करोगे तो आपके हाथों में जो है वो चीरे पड़ जाएंगे, ठीक है। तो इतना ज़्यादा मतलब ये होता है, ठीक है। कैल्शियम ऑक्साइड लाइम, मतलब इसके इसको हम लाइम या क्विक लाइम बोलते हैं, ये याद रखना। इसके ऊपर जब वाटर का एक्शन होता है तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम स्लेक्ड लाइम बोलते हैं। और ये स्लेक्ड लाइम जो है वो हम अपने घर की दीवारों के ऊपर करते हैं, ठीक है, इन द फॉर्म ऑफ कली, ठीक है। तो ये जब हम अपने घर की दीवारों के ऊपर कर देते हैं तो उसके बाद जो हवा में कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो इसके साथ रिएक्ट होके सेटल डाउन हो जाती है और वो बनाती है कैल्शियम कार्बोनेट। और ये कैल्शियम कार्बोनेट ही है जो हमारे घर की दीवारों को शाइनी अपीयरेंस देता है, ठीक है। और ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है ये हमने कल भी पढ़ा था कि ये एग शेल जो होता है वो इसी का बना होता है, और आप अंदाज़ा लगा लो कि एग शेल जो होता है वो कितना शाइनी होता है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कि कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है, जिसको हम लाइम या क्विक लाइम बोलते हैं, उसके ऊपर जब एक्शन होता है वाटर का तो ये भी काफ़ी एक्सोथर्मिक जो है, यानी कि काफ़ी हीट जो है वो रिलीज़ होती है। तो उसके बाद ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है जिसको हम स्लेक्ड लाइम बोलते हैं। स्लेक्ड लाइम जो है वो हम अपनी वॉल्स के ऊपर अप्लाई करते हैं और वो जो है बाद में हवा में जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसके साथ रिएक्ट करके कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है, ठीक है, और ये उसको हमारी वॉल्स को जो है वो शाइनी अपीयरेंस देता है, राइट। एक और बात मैं आपको बताना भूल गई कि जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है ये ब्लीचिंग पाउडर बनाने में भी यूज़ होता है। क्लोरीन की भी अगर हम बात करें तो क्लीन, क्लोरीन भी जो है वो ब्लीचिंग पाउडर बनाने में यूज़ होता है, लेकिन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जिसको हम स्लेक्ड लाइम बोलते हैं, ठीक है, that is also used in the manufacturing of bleaching powder. Next हम बात करते हैं पीएच स्केल के बारे में। 1909 में, ठीक है, 1909 में सोरेनसन, सोरेनसन, सोरेनसन नाम के एक साइंटिस्ट ने पीएच स्केल जो था वो डिवाइस किया था, ठीक है। पी स्टैंड्स फॉर पोटेंस, ये एक जर्मन वर्ड है पोटेंस, ठीक है। पोटेंस का मतलब होता है पावर और एच का मतलब होता है हाइड्रोजन, मतलब पावर ऑफ हाइड्रोजन आप लगा लो इसको। तो जैसे कि हमने बोला था लास्ट लेक्चर में भी कि पीएच जो होता है that is inversely proportional to the hydrogen ions. तो पीएच स्केल जो है ये सोरेनसन ने डिवाइस किया था to measure the pH values of different solutions, चाहे वो एसिडिक सोल्यूशन है चाहे वो बेसिक सोल्यूशन है, और उसको जो है वो हाइड्रोजन आयंस के साथ हम रिलेट करते हैं एज इनवर्स प्रोपोर्शन, ठीक है, कि जितने ज़्यादा हाइड्रोजन आयंस होंगे उतना ही कम पीएच होगा, और जितना कम पीएच होता है उतनी ही सोल्यूशन क्या है, एसिडिक ज़्यादा है। तो इसको हम जो है वो ज़ीरो से लेके सेवन जो है वो न्यूट्रल होता है और फोर्टीन जो है वो बेसिक होता है, ठीक है। ज़ीरो मतलब कि बहुत ज़्यादा एसिडिक, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन आयन, देखिए हाइड्रोजन आयन फिर अगेन मैं रिपीट करूँगी कि जब एसिड जो है वाटर में उसको डिसॉल्व करते हैं तो वो हाइड्रोजन आयंस रिलीज़ करते हैं, और जो आयंस रिलीज़ करते हैं और जो कम्प्लीटली आयनाइज्ड हो जाते हैं, ठीक है, व्हेन डिसॉल्व्ड इन वाटर, तो large amount of hydrogen ions are released. जितने ज़्यादा large amount of hydrogen ions release होंगे उतना ही ज़्यादा सोल्यूशन जो है वो एसिडिक होगा। सिमिलरली अगर हम बेसिक सोल्यूशन की बात करें तो Bases यानी कि जिनको वाटर में डिसॉल्व किया जाता है, जिनको हम अल्कलीज बोलते हैं, उतने जितना ज़्यादा मतलब बेस जो है वो कम्प्लीटली आयनाइज्ड हो जाएगा पानी में, उतने ही ज़्यादा वो हाइड्रोक्साइड आयंस जो है वो रिलीज़ करेगा। जितने ज़्यादा हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोक्साइड आयंस रिलीज़ करेगा उसकी उतनी ही ज़्यादा पीएच वैल्यू जो है वो होगी। यानी कि जितना कम वो हाइड्रोजन आयंस इसमें होंगे उतनी ही ज़्यादा सोल्यूशन जो है वो बेसिक होगा।
जबकि रिवर्स जो है वो एसिडिक के लिए ट्रू है, यानी कि जितने ज़्यादा हाइड्रोजन आयंस हैं उतना ज़्यादा जो है ये एसिडिक रहेगा, राइट। तो जैसे यहाँ पे जो अगर हम ज़ीरो की बात करें तो कंसनट्रेटेड एच सी एल जो है वो उसकी पी एच ज़ीरो होती है, जबकि dilute H C L, dilute H C L मतलब जब जब आप पानी जो है उसमें डिज़ोल्व करी जाओगे, ऐड ऑन करी जाओगे, मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था कि हम पानी कभी भी एसिड में ऐड नहीं करते हैं, एसिड को धीरे धीरे पानी में ऐड करते हैं और ग्रेजुअली उसको जो है वो स्टर करते हैं, अदरवाइज़ क्योंकि रिएक्शन बहुत ज़्यादा एक्सोथर्मिक होता है तो डेंजरस होता है। सो, जितना ज़्यादा डिल्यूट सोल्यूशन हो जाएगा उतने हाइड्रोजन आयंस उसमें कम होते जाएंगे और उतनी उसकी एसिडिटी जो है वो रिड्यूस होती जाएगी। जैसे कि कंसनट्रेटेड एच सी एल है तो ये बहुत ही ज़्यादा एसिडिक होता है तो इसकी पी एच ज़ीरो है। डिल्यूट एच सी एल जो है इसकी पी एच जो है वो वन है। अगर हम बात करें गैस्ट्रिक जूसेस की, ठीक है, गैस्ट्रिक जूसेस जो डाइजेशन में हेल्प करते हैं तो इनकी पीएच जो है वो वन पॉइंट फोर होती है। सिमिलरली अगर हम यहाँ पे बात करें, अ, प्योर वाटर की, तो प्योर वाटर जो है इसकी पीएच सेवन होती है। यहाँ पे हाइड्रोजन आयंस जो हैं वो इक्वल हो जाते हैं हाइड्रोक्साइड आयंस के, ठीक है। तो पीएच क्या है इसकी, न्यूट्रल हो जाएगी। यहाँ पे किसी भी इंडिकेटर का कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, जो इंडिकेटर का न्यूट्रल कलर है वही रहेगा। देन उसके बाद यहाँ पे जो है वो बेसिक चीज़ें शुरू होनी जाएंगी, जैसे कि अगर हम ब्लड की बात करें, ब्लड की जो पीएच है वो सेवन पॉइंट फोर होती है, ठीक है। सिमिलरली अगर हमने फूड नहीं खाया है तो हमारी जो सलाइवा होता है उसकी जो पीएच है वो अराउंड सेवन पॉइंट फोर होती है। और जब हम फूड खा लेते हैं, ठीक है, सेवन पॉइंट फोर और सेवन पॉइंट फाइव अभी मैं कंफर्म कर देती हूँ, तो जब हम फूड खा लिया तो हमारे मुंह में जो है वो एसिड आ जाएगा, एसिड बन जाता है, तो हमारा जो सलाइवा का पीएच है वो अराउंड फाइव पॉइंट एट हो जाता है, ठीक है, स्लाइटली एसिडिक हो जाता है। इसीलिए कहते हैं कि रात को जो है वो हमें ब्रश करके सोना चाहिए, क्योंकि हमारे मुंह पे, मुंह में जो है वो एसिड बन जाता है। तो टूथपेस्ट जो होता है वो स्लाइटली बेसिक होता है, ठीक है, तो बेसिक होने की वजह से वो उसके एसिड के जो एक्शन को जो है वो न्यूट्रलाइज कर देता है, राइट। ज़्यादातर हम जो लोग, अ, मीठा खाते हैं और रात को भी जब मीठा खा के सोते हैं, स्पेशली बच्चों को, कि बच्चों के दांत क्यों इतनी जल्दी ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि जब हम बच्चों को हैबिट नहीं डालते हैं, है ना, ब्र-, ब्रश करके सोने की, तो बच्चा तो मीठा बहुत खाता है, कैंडीज़ खाते हैं, चॉकलेट्स खाते हैं, तो उनके मुंह में एसिड जो है वो कम्युलेट होना शुरू हो जाता है और वो धीरे धीरे हमारा जो इनेमल है उसको उस तक पहुंच जाता है, ठीक है। और हमारा जो, अ, बिल्कुल जहाँ पे गम्स होते हैं वहाँ पे जब पहुंच जाता है तो हमें पेन भी महसूस होनी शुरू हो जाती है, इन्फ्लेमेशन होनी शुरू हो जाती है, ठीक है। तो इसलिए रात को ब्रश करके अगर सोते हैं तो बेस का एक्शन हो जाता है, तो मुंह, मुंह जो है हमारा वो न्यूट्रल हो जाता है, तो उससे जो है वो हमारे दांत जो है वो ख़राब नहीं होते हैं, राइट। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि जो टूथ इनेमल होता है That is the hardest part of our body, ठीक है, अभी मुझे याद आ गया, hardest part of our body, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछते हैं। तो अब मैं आपको थोड़ा सा, अ, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों की पीएच बता देती हूँ जो आपको एग्जामिनेशंस के लिए याद रखनी है, राइट। तो चलिए इसमें हम देखते हैं। इससे पहले मैं आपको ये भी बता देती हूँ, साथ में भी हमने टूथ इनेमल की बात करी है, तो टूथ इनेमल जो होता है that is made of calcium phosphate, ठीक है, कैल्शियम फॉस्फेट, ये भी पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो कोई भी चीज़ छोड़नी नहीं है, राइट। ये पीएच मैंने कुछ acids की, कुछ BASES की लिखी हुई है जो आपको याद रखनी है। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जो हमारी बॉडी होती है, जो ह्यूमन बॉडी होती, होती है, वो सेवन से सेवन पॉइंट एट पीएच जो होती है उसके बीच में अच्छा, मतलब हमें, हम नॉर्मल रहते हैं, ना हमें एसिडिटी होती है, ना हमें मतलब अनईजीनेस किसी भी तरह की फील होती है। तो सेवन टू सेवन पॉइंट एट पीएच में ह्यूमन बॉडी जो है वो प्रॉपरली फंक्शन करती है। सो, यहाँ पे अगर हम acids की बात करें, कंसनट्रेटेड एच सी एल की पीएच ज़ीरो होती है, डिल्यूट एच सी एल की वन होती है, ये मैंने आपको चीज़ें बता दी हैं। डाइजेस्टिव गैस्ट्रिक जूसेस वन पॉइंट फोर, लेमन की पीएच जो है वो टू पॉइंट फाइव होती है, ठीक है। अब आप यहाँ पे कहोगे कि ये तो मतलब इसका मतलब कि ये बहुत ही ज़्यादा एसिडिक है, है ना, तो जब हम, अ, इसका मतलब हमें ज़्यादा लेमन नहीं खाना चाहिए, तो ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि जो ऑर्गेनिक acids होते हैं वो हमारी सेहत के लिए ख़तरनाक नहीं होते हैं, ठीक है। विनेगर जो है इसकी पीएच फोर होती है, टोमेटो जूस इसकी पीएच फोर पॉइंट वन होती है, कॉफ़ी जो है वो उसकी पीएच फाइव होती है। कई बार आपने देखा होगा जैसे आप कोई खाना खा लेते हो तो आपको लगता है कि बड़ी जलन हो रही है, ठीक है, जलन मतलब जेलस वाली नहीं, जैसे Punjabi में बोलते हैं साड़ पै रहा है, बहुत ज़्यादा है ना, ज-, जलन हो रही है। तो उसमें, अ, कई बार टमाटर ज़्यादा खाने से, बैंगन ज़्यादा खाने से भी जलन होती है, क्योंकि ये भी स्लाइटली जो है ये एसिडिक होते हैं। कॉफ़ी, कॉफ़ी पीने से भी कई बार आपको जो है वो ऐसे लगता है कि जैसे मतलब अंदर चिखा सी जल गई है, है ना, तो ऐसे लगता है। तो कॉफ़ी भी स्लाइटली, स्लाइटली एसिडिक होती है। सॉफ्ट ड्रिंक्स जो है वो एसिडिक होती हैं, सिक्स इसकी पीएच है। मिल्क जो है सिक्स पॉइंट फाइव इसकी जो है वो स्लाइटली सा इसमें भी हम कह सकते हैं एसिडिक है, सिक्स पॉइंट फाइव इसकी पीएच है। वाटर जो है न्यूट्रल है, इसका सेवन है पीएच। सोडियम क्लोराइड जो है ये पीएच इसकी सेवन है। देन उसके बाद हम बात करते हैं सलाइवा, जैसे मैंने आपको बता दिया है ये ऑलरेडी कि बिफोर मील्स, खाना खाने से पहले हमारी पीएच जो है वो बेसिक रहती है मुंह की सेवन पॉइंट फोर, और खाना खाने के बाद फाइव पॉइंट एट हो जाती है, एसिडिक हो जाती है। इसीलिए मैंने आपको बताया है कि टूथपेस्ट जो है वो हमें रात को ब्रश करके सोना चाहिए ताकि एसिड को, क्योंकि टूथपेस्ट में बेस होता है तो वो एसिड को न्यूट्रलाइज कर देती है, तो हमारे दांतों में कीड़ा नहीं लगता है, जलन भी नहीं होती है। Blood, that is very important, blood की पीएच जो है वो सेवन पॉइंट फोर होती है, एग्स की पीएच सेवन पॉइंट एट होती है, ठीक है, टूथपेस्ट की पीएच एट होती है, बेकिंग सोडा सोल्यूशन की पीएच 8.5 होती है, वॉशिंग सोडा की पीएच 9 है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया 10.5, ठीक है। और डिल्यूट, अ, सोडियम हाइड्रोक्साइड की पीएच जो है वो 13 होती है, कंसंट्रेटेड सोडियम हाइड्रोक्साइड की पीएच जो है वो 14 होती है, राइट। तो इनको जो है वो आप लिख लीजिएगा। सो, इसके बाद जो है बस आपको मोटा-मोटा ये याद रखना है कि पीएच जो है अगर वो लेस देन 7 है तो वो एसिड है, और अगर पीएच मोर देन 7 है तो वो बेस है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। चलिए अब बात करते हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर की। यूनिवर्सल इंडिकेटर, यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या है? ये बेसिकली मिक्सचर है डाइज का, मिक्सचर है इंडिकेटर्स का, ठीक है, जो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स पे डिफरेंट डिफरेंट पीएच जो है वो देता है, ठीक है। डिफरेंट कलर्स मतलब हम इसको बोल सकते हैं मिक्सचर ऑफ डाइज और मिक्सचर ऑफ इंडिकेटर्स जो डिफरेंट कलर्स पे डिफरेंट पीएच जो है वो देता है। फॉर एग्जांपल अगर हम डार्क रेड की बात करें तो इसका मतलब है कि पीएच किसी सोल्यूशन की अगर डार्क रेड कलर आ रहा है तो उसका सोल्यूशन का पीएच जो है वो ज़ीरो होगा। अगर रेड है तो उसका पीएच 1 होगा, अगर ऑरेंज है तो उसका पीएच जो है वो 2 होगा, ठीक है। येलो है तो उसका पीएच जो है वो 3 और 4 होगा। सिमिलरली अगर पीएच अगर ग्रीन है, ठीक है, मतलब वो न्यूट्रल है, ठीक है, और न्यूट्रल का पीएच कितना होता है, 7 है। सिमिलरली, अ, अगर पीएच जो है वो 12 है तो ये ब्लू कलर आएगा यहाँ पे, 13 और 14 में जो है वो वॉयलेट कलर आएगा, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स जो हैं वो हमें बस इतना ही आपको याद रखना है। थोड़ा बहुत ये आपको हल्का सा पता होना चाहिए कि कौन से कलर पे जो है वो क-, कौन सा पीएच जो है वो आता है। म-, मतलब आपको ये मेनली ये याद रखना है, ये याद रखना है और ये याद रखना है, ठीक है। ठीक है, जितना एसिडिक होगा सोल्यूशन उतना यूनिवर्सल इंडिकेटर पे रेड कलर आएगा। एच सी एल एक ऐसा एसिड है जो हमारे स्टमक में नेचुरली प्रोड्यूस होता है, ये भी आपको पता होगा काफ़ी जनों को, ठीक है। लेकिन एच सी एल आपको पता है एसिड है, ठीक है, और ये हमारे डाइजेशन में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जब हम डाइजेस्टिव सिस्टम करेंगे तो आपको मैं बताऊंगी, ठीक है। और इसको जो है वो प्रोटेक्ट करता है म्यूकस मेम्ब्रेन, अदरवाइज़ तो एच सी एल से आपको पता है अगर म्यूकस मेम्ब्रेन ना हो तो फिर अल्सर्स हो सकते हैं। सो हमें अभी बायो में नहीं जाना है, अभी chemistry में ही रहना है। इसके बाद हम बात करते हैं सॉइल की, ठीक है। सॉइल जो है, सॉइल भी कई बार जो है वो एसिडिक हो जाती है, कई बार एल्कलाइन हो जाती है, इन केस सॉइल जो है वो एसिडिक हो जाती है तो सॉइल को हम ट्रीट करते हैं कैल्शियम ऑक्साइड के साथ, जिसको हम लाइम या क्विक लाइम बोलते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ जिसको हम स्लेक लाइम बोलते हैं, और कैल्शियम कार्बोनेट के साथ। ठीक है, अगर सॉइल जो है वो एसिडिक है तो उसको न्यूट्रल करने के लिए हम बेस ऐड करेंगे जिसमें हम कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि लाइम और क्विक लाइम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी कि स्लेक लाइम और कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो ऐड कर सकते हैं। अगर सॉइल जो है वो जो है वो अल्कलाइन है तो उसके लिए हम उसमें जो है वो कंपोस्ट एंड मेन्योर जो है वो डालेंगे। ठीक है, because compost और मेन्योर में जो है कुछ एसिडिक चीज़ें होती हैं जो इसको जो है वो न्यूट्रल बना देंगी, राइट। इसके अलावा रेन वाटर की बात कर लें, रेन वाटर जो होता है, रेन वाटर की पीएच जो है जब ये 5.6 से फॉल कर जाती है तो तब हम इसको एसिड रेन बोलते हैं। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, एसिड रेन बोलते हैं। और यही एसिड रेन जब लेक्स वगैरह में जाती है तो ये क्या करती है, लेक्स को एसिडिक बनाती है। एसिडिक होने की वजह से कई बार फ़िश वगैरह होती हैं, ठीक है, तो वो मर जाती हैं और भी जो भी जितने भी आ, मतलब एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं तो उनको भी इम्पैक्ट करती है, पॉइजनस हो जाता है पानी। तो इसको काउंटर करने के लिए कई बार क्या होता है कि जब ऐसे रेन होती है, एसिड रेन होती है, तो उसके बाद हेलीकॉप्टर से जो है वो कैल्शियम कार्बोनेट वगैरह जो है वो फेंका जाता है ताकि उसको न्यूट्रलाइज़ किया जाए। ठीक है, कई बार आप देख लेना, नेट पे भी आपको मिल जाएगा ऐसे। तो कैल्शियम कार्बोनेट जो है ये वहाँ पे अप्लाई किया जाता है ऐसे लेक्स में जहाँ पे ऐसे मतलब वाटर बॉडीज़ में जहाँ पे एसिड रेन की वजह से वहाँ के जो क्रिएचर्स हैं उनको किसी तरह की तकलीफ़ है हो रही हो। ठीक है, तो वहाँ पे जो है वो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए जो है ये बेस कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो अप्लाई किया जाता है। तो ये भी आप जो है वो पॉइंट नोट कर लीजिएगा। सो, इसके अलावा जो लास्ट पॉइंट है, sorry, sulphuric acid. Sulphuric acid जो है ये वीनस के एटमॉस्फेयर में जो है वो पाया गया है। वीनस प्लेनेट जो है उसके एटमॉस्फेयर में पाया है, पाया गया है। और सल्फ्यूरिक एसिड है तो इसकी वजह से वहाँ पे जो है वो लाइफ एग्जिस्ट कहते हैं कि नहीं कर सकती है। लेकिन रिसेंटली आपको पता होगा, अगर आपने करंट अफेयर्स पढ़े हैं तो फॉसजीन, फॉसजीन वहाँ पे जो है वो मिली है और कहा जाता है कि इनऑर्गेनिक चीज़ों से ही भी लाइफ शुरू हुई थी, तो हो सकता है कि यहाँ पे कभी लाइफ जो है वो शुरू शुरू बाकी मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बता ही दिया था वेस्प और हनी बी का। ठीक है, वेस्प जो होता है इसका जो स्टिंग होता है वो स्लाइटली अल्कलाइन होता है, तो इसमें हम जो है वो इमीडिएटली हम कोई एसिड जैसे कि विनेगर वगैरह या सिट्रिक एसिड अगर हमारे घर पे है, नींबू वगैरह, तो वो अगर रब करें, ठीक है, तो ब्रिंड अगर हम काट ले तो उसका इफेक्ट जो है वो न्यूट्रलाइज हो जाता है, हमें इतना पेन नहीं मिलता है। वैसे ही अगर बी जो है वो हमें स्टिंग करती है तो बी का जो आ, होता है वो एसिडिक होता है, स्टिंग जो होता है, तो इसके लिए हम जो है वो सोडा वगैरह अप्लाई कर सकते हैं, बेकिंग सोडा, तो हमें काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो ये भी एक न्यूट्रलाइजेशन का एग्जाम्पल है, राइट। इसके बाद जो है वो हम डिस्कस करेंगे about salts. So that was all. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज्वाइन करिए, सपोर्ट शो करिए अपनी। So thank you very much.